Hello friends, welcome to my channel Fryitonce. आज मैं आपके लिए ग्वार फली की सब्ज़ी लेकर आई हूँ। इसे मैंने तोड़कर उबाल लिया हुआ है और इसके लिए हम लेंगे टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च। इसके बाद हम थोड़ा सा तेल लेंगे कढ़ाई पर और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी राई। देखिए, फिर हम उबला हुआ जो हमारा गंवार फली है उसको हम तेल में डाल देंगे और साथ में ही हम इसमें हरी मिर्च डालकर इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसे बिल्कुल अच्छे से मिला लीजिए ताकि ये अच्छे से चारों तरफ से तेल इसमें लग जाए और ये अच्छे से भुनने लगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हल्का हल्का भुनना शुरू हो चुका है। चलिए हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मैंने इसमें हल्दी डाला है। ये बहुत ही आसानी से बन जाती है। इसमें हम लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे जो हमारे अनुसार होगा कि हमें कितना तीखा चाहिए। फिर मैंने इसमें धनिए का पाउडर डाला है दो टीस्पून और इसे बिल्कुल अच्छे से हम फिर से मिक्स करेंगे ताकि जो हमारा मसाला है वो भी भुन जाए। ये बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसके बाद देखिए, जो हमने लहसुन लिया था उसे मैंने कूट लिया है। आप इसे बिल्कुल रफली कूट लीजिए या फिर चॉप कर लीजिए और इसमें डालकर इसे मिक्स करिए। इसे एक से दो मिनट पकाने के बाद हम इस तरीके से इसे साइड में करेंगे और बीच में थोड़ा सा जगह बनाकर जो हमारे टमाटर है उसे हम डालेंगे। आप इसमें टमाटर थोड़े से ज़्यादा डालिए। लगभग अगर आपका जो गवार फली है वो एक के जी है तो आप चार से पाँच टमाटर डालिए। इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे, वो भी हमारे स्वाद अनुसार ही होगा। और फिर हम इसे थोड़ी देर पकाएँगे और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए, जो हमारा टमाटर है वो गलना शुरू हो चुका है। अब हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक हमारा टमाटर पूरी तरीके से गल ना जाए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो सब्जी है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। हमने गैस बंद कर लिए हैं, हमारे टमाटर गल चुके हैं। अब हम इसे सर्व करेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.